तो झारखंड के राजनीतिक गलियारों में इन दिनों पॉलिटिकल मार्केटिंग की चर्चा काफी सुनने को मिल रही है। दरअसल झारखंड के स्थापना दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी झारखंड का दौरा कर सकते हैं। ऐसे में अगर एक मंच पर प्रधानमंत्री मोदी और झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन रहते हैं तो क्या अपने अपने मन की बात एक मंच पर साझा करेंगे? इन्हीं सब विषय को लेकर राजद, कांग्रेस और भाजपा ने क्या कुछ कहा है, आइए सुनते हैं।
झारखंड के राजनीति के गलियारों में पॉलिटिकल मार्केटिंग की चर्चा काफ़ी सुनने को मिल रही है और ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगे हैं या हेमंत सोरेन आगे हैं, ये हम जानेंगे। हमारे साथ यहाँ पर कांग्रेस, आर जे डी और बी जे पी के नेता मौजूद हैं और एक एक कर उनसे जानेंगे। सबसे पहले प्रवक्ता हैं कांग्रेस के ईश्वर आनंद जी। सर, ये बताइए कि अगर बात करें पॉलिटिकल मार्केटिंग की तो पंद्रह नवंबर को नरेंद्र मोदी जो हैं वो जो हैं वो खूंटी आ रहे हैं और ऐसे में अगर एक मंच साझा होता है तो क्या मुख्यमंत्री आगे दिखेंगे या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी?
ये तो बड़ा ही धर्म संकट में डालने वाला सवाल है, लेकिन एक बात जान लीजिए आप कि भाई मोदी जी के पास सिर्फ एक अस्त्र है, वो मार्केटिंग। काम तो नहीं करते हैं, खाली मार्केटिंग करते हैं। रह गई बात कि अगर, लेकिन फिर भी मैं बोलूंगा कि काम के लेवल पे कि इसने कितना काम किया, मोदी जी के पास गिनाने के लिए कुछ नहीं कि उन्होंने क्या किया। भाई बहुत सारा बहुत हुई पेट्रोल डीजल की मार, जुमलों की सरकार, काला धन, ये पंद्रह लाख, लेकिन हेमंत जी के पास बताने के लिए बहुत कुछ है। तो अगर जनता तो बेहद होशियार है, तो जनता समझती है और मेरे हिसाब से इसमें हेमंत जी भारी पड़ेंगे इस बार, काम के बूते पे, काम के दम पे।
लेकिन केंद्र केंद्र सरकार जो है वो अपनी योजना गिनाएंगे, किस तरीके से केंद्र की योजनाएं जो हैं वो चल रही हैं। साथ ही साथ अगर हेमंत सोरेन जो हैं वो एक मंच साझा करते हैं तो क्या लगता है कि वो योजनाओं को गिनाएंगे या फिर अपने दिल की बात जो वो कहते आ रहे हैं लगातार केंद्र सरकार के बारे में वो कहेंगे?
तो मोदी जी क्या गिनाएंगे कि हमने पंद्रह लाख देने का वादा किया था वो नहीं दिया, पेट्रोल डीजल और गैस सस्ता करने का कहा था वो नहीं किया, दो करोड़ रोजगार देने की बात की थी वो नहीं, वो हमने नहीं किया, किसानों की आय दोगुनी करने की बात की थी वो नहीं किया, सौ स्मार्ट सिटी बनाने के वादे किए थे, ये सब बताएंगे क्या मोदी जी?
बिल्कुल, तो शोभा यादव जी हमारे साथ हैं। मैम, कह रहे हैं ईश्वर आनंद की नहीं टिकेंगे इस बार, हेमंत सोरेन ही आगे रहेंगे और वो आगे ही हैं हमेशा।
देखिए, सबसे बड़ी बात है वो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं और पूरे कोई स्टेट के नहीं, पूरे हिंदुस्तान के मुख्य प्रधानमंत्री हैं और एक स्टेट के मुख्यमंत्री की बात ये कर रहे हैं, तो ये तो साफ समझ में आनी चाहिए कि एक प्रधानमंत्री और एक मुख्यमंत्री से कोई तुलना ही नहीं किया जा सकता है। और जो उन्होंने काम जो किया है, उन्होंने कोरोना काल में जो करोड़ों हिंदुस्तानियों का जान बचाया और दूसरे देश के भी लोगों को उन्होंने जो जान बचाया, आज भारत का नाम हर जगह जो इतना ऊंचा है, चाहे आप बच्चों का देख लीजिए जो विदेश में पढ़ रहे थे उनको लाने का काम हो, या पूरे हिंदुस्तान में आप सड़कों का जाल बिछाने का काम हो, या फिर कोई भी आधुनिक चीज़ जो कि भारत में पहले लोग हम लोग बीस साल पहले सोचे भी नहीं थे उसको देने का काम वो माननीय प्रधानमंत्री जी ही ने किए हैं। तो आज उनके सामने, उनके मंच के सामने हमारे जो माननीय मुख्यमंत्री जी हैं वो बच्चे हैं और मुझे नहीं लगता है कि प्रधानमंत्री जी के सामने इनकी आ, कह सकते हैं कि आवाज़ भी इनकी निकलेगी। हाँ, माननीय प्रधानमंत्री जी हैं तो उनके आ, कह सकते हैं कि उनके आदर स्वभाव में उनके स्वागत के लिए जरूर हम माननीय मुख्यमंत्री बोल सकते हैं। लेकिन अगर आप उपलब्धि गिनाने की बात करेंगे तो माननीय मुख्यमंत्री जी कोई भी वैसा काम नहीं किए जो प्रधानमंत्री के सामने सफेद झूठ बोल सकते हैं। इसलिए वो कुछ भी नहीं कर सकते, सिर्फ स्वागत कर सकते हैं। और जो उन्होंने सोच रखा था कि स्थापना दिवस में हम पूरे खुल खुल के केंद्र सरकार को गालियां देंगे, उन पे कोसेंगे, तो वो भी चांस इस बार चला जाएगा, क्योंकि उन, उनका जादूगर, मतलब उनका एक ऐसा करिश्माई व्यक्तित्व है प्रधानमंत्री जी का कि उनके सामने, उनके कार्यों के सामने कोई भी आदमी टिक नहीं सकता। और ये तो एक स्टेट के मुख्यमंत्री की बात है, तो ये, ये बात ही बेमानी है।
डॉक्टर मनोज से जानेंगे, आर जे डी से हैं। डॉक्टर मनोज, कोई तुलना नहीं है, कह रही हैं शोभा जी की, कोई तुलना ही नहीं है हेमंत सोरेन की जो है नरेंद्र मोदी से। तो ऐसे में क्या लगता है आपको कि अगर एक मंच साझा होता है तो क्या दोनों बात अपनी जो बात रखेंगे वो बेबाक बात रखेंगे, जो भी जो भी बातें इन लोग करते हैं वो क्या एक मंच में करेंगे?
बात करने में क्या है, जो काम हुआ वो तो बोलना पड़ेगा, चाहे एक मंच हो चाहे दो मंच हो। रही बात पीएम और सीएम, देश के मामले में पीएम भारी, राज्य के मामले में सीएम भारी, ये कहाँ अंतर की तो कोई बात ही नहीं। अपने अपने क्षेत्र में सब राजा हैं, ये राज्य के राजा है, वो देश के राजा है।
नहीं नहीं, तो अगर प्रधानमंत्री आते हैं यहाँ रांची आते हैं, खूंटी आते हैं,
तो मैं समझ गया, मैं वहीं आ रहा हूँ। खूंटी आते हैं, वो माननीय प्रधानमंत्री हैं, प्रोटोकॉल है, माननीय मुख्यमंत्री जी को जाना है और अपनी बात जब रखनी होगी, जो राज्य में विकास हुआ चार वर्षों में, कोरोना काल में भी हजारों लोग की मौत हो गई बाहर में, सारे लोगों के माननीय मुख्यमंत्री जी ने लाने का काम किया। लेबर डिपार्टमेंट जो हमारे माननीय मंत्री भोक्ता जी हैं, सारे लोगों को लाने का काम किया और विकास का तो जाल बिछा दिया। जितने बेरोजगारी थी झारखंड में, और जो घोषणा पत्र में महागठबंधन ने घोषणा किया था, आप देख लीजिए लगातार नियुक्तियां हो रही है।
तो देख सकते हैं किस तरीके से पॉलिटिकल मार्केटिंग की अगर बात करें तो पंद्रह नवंबर को अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खूंटी आते हैं और एक मंच साझा होता है तो हमें भी इंतजार रहेगा और पूरे झारखंड वासियों को इंतजार रहेगा कि एक मंच से आखिर एक दूसरे की बातें कैसे प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। अपने सहयोगी नवल के साथ अंकुर सिन्हा, samachar plus, ranchi.